हेलो प्यारे बच्चों बच्चों कैसे हैं आप सभी? I hope कि सभी अच्छे होंगे। बच्चों आज की इस वीडियो में हम कक्षा चार के विषय हिंदी की कार्यपत्रिका संख्या नौ को सॉल्व करेंगे। तो वीडियो को शुरू करने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो शुरू करते हैं। बच्चों आपकी ये वर्कशीट जो है ये 27 जनवरी 2022 के लिए है। आपकी इस वर्कशीट की थीम है परिवार का महत्व। यहाँ पर सभी बच्चे अपना नाम लिखेंगे। बच्चों आशा करती हूँ कि आप सभी स्वस्थ होंगे, खुश होंगे। बच्चों परिवार जीवन का वो आधार है जो हमें प्रेम और अपनापन प्रदान करता है। आइए कहानियों का सिलसिला आगे बढ़ाते हुए एक परिवार से मिलते हैं। एक बार एक व्यक्ति अपने बेटे के साथ पतंग उत्सव में गया। आसमान में उड़ती रंग बिरंगी पतंगों को देख उसने अपने पिता से कहा कि वह भी पतंग उड़ाना चाहता है। पिता पास ही की दुकान से एक सुंदर सी पतंग और डोरी खरीद लाए। कुछ देर बाद उसकी पतंग ऊंचे आसमान में उड़ रही थी, लेकिन वह खुश नहीं था। वह पिता से बोला कि डोर की वजह से पतंग ऊंची नहीं उड़ पा रही है, हमें पतंग की डोर काट देनी चाहिए, इससे पतंग आज़ाद होकर ऊंची उड़ने लगेगी। बेटे की बात मानकर पिता ने पतंग की डोर काट दी। डोर काटते ही पतंग ऊपर जाने लगी, लेकिन कुछ देर बाद पतंग ऊपर जाने के बजाय नीचे आकर गिर गई। उसने पिता से पूछा, पापा पतंग आसमान में और ऊंची जाने के बजाय नीचे क्यों गिर पड़ी? पिता बोला, बेटा तुम्हें लग रहा था कि डोर पतंग को ऊंचा उड़ने से रोक रही है, जबकि वास्तव में ऐसा नहीं था। डोर तो पतंग का सहारा थी, लेकिन उसका सहारा कट गया तो पतंग को मदद मिलनी बंद हो गई और वह नीचे गिर गई। ऐसा जीवन में भी होता है। हमें लगने लगता है कि परिवार, रिश्ते और दोस्त हमें बांध रहे हैं और सफलता के शिखर पर पहुंचने से रोक रहे हैं, लेकिन हम भूल जाते हैं कि परिवार ही हमें ऊंचाइयों पर ले जाने वाली डोर है। तो बच्चों कैसी लगी कहानी? आइए अब कहानी से संबंधित प्रश्नों के उत्तर अपनी कॉपी में लिखते हैं। प्रश्न है, बच्चों आपको पतंग उड़ाना कैसा लगता है? तो बच्चों आंसर है, हाँ मुझे पतंग उड़ाना बहुत अच्छा लगता है। नेक्स्ट है, लड़का पतंग की डोर क्यों काटना चाहता था? तो बच्चों आंसर है, लड़के को लगा कि डोर की वजह से पतंग और ऊपर नहीं उड़ पा रही है, इसीलिए वह डोर काटना चाहता था जिससे पतंग आज़ाद होकर और ऊपर उड़ जाए। अब नेक्स्ट है, लड़के के पिता ने उसे क्या समझाया? तो बच्चों आंसर है, लड़के के पिता ने लड़के को समझाया कि डोर पतंग को ऊंचा उड़ने से रोकती नहीं है, डोर तो पतंग का सहारा होती है, लेकिन उसका सहारा कट जाए तो पतंग को मदद मिलनी बंद हो जाती है और वह नीचे गिर जाती है। ऐसा ही जीवन में भी होता है। हमें लगने लगता है कि परिवार, रिश्ते और दोस्त हमें बांध रहे हैं और सफलता के शिखर पर पहुंचने से रोक रहे हैं, लेकिन हम भूल जाते हैं कि परिवार ही हमें ऊंचाइयों पर ले जाने वाली डोर है।
अब प्रश्न है, आइए एक सुंदर सी पतंग बनाइए और उस पर एक संदेश लिखिए। तो बच्चों आप इस तरीके से एक सुंदर सी पतंग बनाएंगे और उस पर एक संदेश लिखेंगे, जैसे कि यहाँ पर है नई आशाओं की उड़ती पतंग। आप भी ऐसा ही कुछ पतंग बनाकर उस पर संदेश लिखेंगे। अब है बच्चों आओ बातचीत करें। प्यारे बच्चों साथ दिए गए चित्र को ध्यान से देखिए। आपको क्या लगता है कि चित्र में दिख रहा बच्चा क्या सोच रहा होगा? अनुमान लगाकर उनके संवाद बातचीत को ऊंची आवाज़ में बोलिए और अपने अध्यापक या अध्यापिका को बताइए। तो बच्चों यहाँ पर सभी को अपने अनुमान लगाकर लिखना है कि ये बच्चा जो है ये क्या बोल रहा है या क्या सोच रहा है। तो बच्चों शायद ये सोच रहा होगा कि मेरी परछाई वो भी इतनी बड़ी यहाँ पर दिखाई दे रही है, और फिर ये यह भी सोच रहा होगा कि यह किसकी परछाई है। तो बच्चों आप भी अपने अनुमान लगाकर यहाँ पर संवाद लिखेंगे। बच्चों यदि आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर करना ना भूलें और यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.